साइंस क्लासेस बाइ रंजीत कुमाय में आप सभी का स्वागत है आप सभी पढ़ रहे हैं क्लास फाइफ साइंस यह आपका क्लास फाइफ साइंस के पांचवा चप्टर है चप्टर 1.5 आनिमल्स इसमें हमने पढ़ा था सेंस और गेन में सेंस sense organ of different animals में हम लोग ने sense of smell, sense of vision, sense of hearing, sense of touch और sense of vision जाना था, ठीक है, इसके अलावे हम लोग ने जाना था How do animals communicate and sleep, आज हम लोग कुछ special पढ़ने जा रहे हैं, वो पढ़ने जा रहे हम लोग usefulness of animals के बारे में In this section, you will learn about the usefulness of animals, animals are very useful for us तो हम लोग जानेंगे कि जानवर जो होते हैं, वो बहुत ही उपयोगी होते हैं हम लोग के लिए सबसे पहले food, food is a substance which gives energy and maintenance our body जो भोजन होता है वो हमारे सदी के लिए energy देता है और हमारे सदी को maintain करता है An animal is also source of food, एक जानवर, food का source है, it gives us milk, यह हमें milk देता है, egg देता है, meat देता है, और honey देता है यानि जानवर हमें milk, egg, meat देता है, we use milk to make milk product like cheese, curd, sweets, sweets, etc हम लोग जो है, milk से बहुत सारी चीज़े बनाते हैं, जैसे milk से आपका छेना बनता है, दही बनता है, मिठाईया बनता है यह सारी चीज़े आपके milk से बनते हैं clothing, cloths are very important for us, cloths जो होता है हमारे बहुत महत्वपूर होता है, cloths protect us from cold, cloths जो होता हमें थंड से बचाता है, heat, rain, wild sunlight etc cloths जो हमें बहुत जादे बचाता है, cloths हमें ठंडर, गर्मी और बारिस और हवा से और फिर धूफ से इन सब चीजों से बचाता है some cloths come from plants and some from animal like silk, cloth, wool, leather, कुछ ऐसे आपके cloths होते हैं, जो plant से आते हैं कुछ ऐसे आपके cloths होते हैं, just silk cloths, wool, leather यह सारे सारे आपके जानवर से आते हैं silk is often from silk warm, silk जो होता है वहाँ, आपका silk warm से आता है the fur of animal like gaut, sheep, camel, yak etc is used to make woolen cloths that keep us warm जो आपका gaut, sheep, camel, yak यह सारे चीज़े होते हैं, यह woolen cloths इन से आता है और यह हमाई सरी को गरम अता है, we wear some leather cloths like jacket, belt, shoes, used tent of for mountaineering हम लोग क्या करते हैं, कि हम लोग leather के बहुत सारे कपड़े पहनते, jacket, belt, shoes और tent to mountain पर बनाने के लिए इस्तमाल करते हैं the skin of animal like cow, buffalo, snake, camel, etc are used for making clothing things after their death कुछ जानवरों के मर जाने के बाद से उनके skin का इस्तमाल हम लोग clothing things बनाने के लिए करते हैं जैसे आपका cow होगे, बुखे, snack होगे, camel होगे, चिक है, चलिए अब, आगे, आपका है, medicine, some medicine are obtained from the animal like fish called cod reliever oil and sark oil are rich source of vitamin, snake venom is used to cure snake bite, medicine, कुछ ऐसी medicine है, जो जानवरों द्वार बनाई जाती है, कुछ ऐसी medicine होती है, जो फिस जासे cod liver oil और sark liver oil जो होता है, वो विटामिन का बहुत एचा सुरूत होता है, snake जो होता है, साप काटे का जहर की दवा जो होती है, वो साप के जहर से ही तयार होती है, अब आगे जो पढ़ाई होगी, आपके आगे एक वीडियो की पढ़ाई में हम लोग ट्रांसपोर्ट और इसके बाद वाली बाते जानेंगे, कि किस किस तरह से जानों काफी प्योग होते हैं, आज की वीडियो में इतने ही इस वीडियो को जाएसा है, लाइक कीजिए, सेर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, थैंक यू, हवे नाच डे